So hi guys and welcome back to my channel the DIY Jogard और वेरा नाम है वेभव So आज का वीडियो होने वाला है एक बहुत ही ज़्यादा यूसफूल प्रोड़क्ट पर डेफिनिटली वो प्रोड़क्ट आपको बहुत ज्यादा पसंद आने वाला है और उस प्रोड़क्ट को मैं रावंट एक हफते से चेक करूँ और प्रोड़क्ट बहुत ही ज्यादा एक नमबर है So ज्यादा दाइम में लेतो है पहले मैं आपको प्रोड़क्ट दिखाता हूँ So यहाँ पर है मेरे पास प्रोड़क्ट का बॉक्स जैसा कि आप देख सकते हैं और बिल्कुली प्लेन बॉक्स है पीछे बस एक बारकोट लगा हूँ है So बाद में बाद करते हैं पहले खोलते बॉक्स को एक यूजर मैनुल जिसको आप कभी नहीं बढ़ने वाले परपस है वो है इसके कवर के नीचे So नेल से इसको यहाँ पर खोलेंगे एंटन है यह आप देख सकते हैं 303 नेंबर चिप और इसको हम हटाएंगे तो यहाँ पर मैंने अक्शली टेस्ट कर रहा था तो सेम इसमें डला ही हुआ है सेम भार निकाल देते हैं यह है हमारा प्रड़क्ट यह है एक GPS Tracker कम Voice Recorder तो हाँ जी यह एक GPS Tracker है और GPS Tracker के साथ साथ इसमें और भी बहुत सारे फीचर हैं और में फीचर जो इसका है वोईस रिकॉर्डिंग का तो लाइक बहुत ही ज़ादा सई चीज है यह इसे पहले मैं 2-3 वीडियो मना चुक हूँ GPS Tracker के उपर में तो अगर आपको GPS Tracker की इंफर्मिशन लेनी है तो मैं उपर आई बटन में वीडियो को लिंक कर दूँगा आप वहाँ से ले सकते हैं और अब बात कर ले थे हम इस प्रड़क्ट की तो थोड़ा से लेक्चर दूँगा इस वीडियो में भी बट इसको सून लेना थोड़ा काम आएगा और जरूरी भी है तो फर्स्ट अपॉल प्रड़क्ट कहां से आया है चाइना से इंपोटिट है तो बात कर ले थे प्रड़क्ट की कोस्ट की तो कॉस्ट है इसकी वीडियो के बीच में बताऊंगा नहीं तो आप वीडियो को पका स्किप करेंगे इसमें एक सिम डलता है नैनो सिम लाइक मेरे पास यहां पर है टारता नैनो सिम जो एटल का है आजकल सब भीट फόन में यह डलता है ये 2G पे ही काम करता है, तो like इसमे ATL Vodafone Idea के SIM चलेंगे, Gio का SIM इसमें नहीं काम करेगा, Gio 4G है अकेला So best रहेगा कि आप इसमें ATL का ही SIM यूज कीजिए, मैं ATL को promote नहीं कर रहा बट ATL सही काम करते है मेरे यहापे, तो पहले तो इसमें SIM कैसे डालना है, तो SIM डालने के लिए यहापे इसको स्टील वाले पार्ट को आपको स्लाइड करना है, और यह ऐसे को नीचे आजएगा आपका स्लाइड करके, तो like this और nano SIM आपका चले जाएगा इसके अंदर ऐसे, tray को आपको नीचे स्लाइड कर देना और SIM हमारा लॉक हो चुक है, तो micro SD guard आपको डालने के लिए just card रखना है और ऐसे अंदर आपका micro SD guard चला गया, और अब हम कर देंगे इसको उपर से ऐसे बंथ, तो यह त्यार हो गया हमारा mobile charger कम GPS tracker, तो SIM और card डालने के बाद आपका आदा काम तो हो चुक है, अब बता दू SIM को setup करना कैसे है, so इस tracker की जो running cost है, वो बहुत ही ज्यादा कम है, so SIM में कराना है आपको एक recharge, मैंने इसमें recharge करा है, 48 रुपीज का, जिसमें आपको 3 GB data मिलता है, और 28 days के लिए वो valid होता है, वो ATAL में, और इससे कम काली भी एक scheme थी, 29 रुपीज बाला जो मैंने पहने गरवाया था, उसमें आपको 520 MB data मिलता है, 28 दिनों के लिए, so आपने इसमें recharge करा लिए, तो आपको क्या करना, आपके फोन में SIM है, तो आपको फोन को switch off करके SIM को भार निकालना है और आपको इस device में डालना है और उसके बाद आपको अगर जुरूरत पढ़ती है अगर आपका GPS tracker नहीं काम करते हैं, तो एक आपको SMS send करना है, APN set करने के लिए, so ATAL के case में यह वाला है तो आप अपनी customer care से contact करके उनसे पूछ सकते हैं, so APN 123456-ATALGPRS.com so यह SMS type करके आपको अपने SIM वाले नंबर पे भेजना है so यह भेज देंगे, आपका पूरा GPS tracker totally set हो जाएगा so यह तो था इसका setup, तो अब बात करें थे tracking कैसे ही कर रहे हैं तो आपको दो options मिलते हैं, आप इसकी manual पढ़ेंगे, आपको सब समझ आज़ेगा तो पहला तो है SMS के थुरू, इस नंबर पे आप SMS भेजेंगे अपने किसी और नंबर से तो यह आपको सारी details वापस भेजता रहेगा बट दूसरा वाला सबसे सही है, आप के थुरू, iOS और Android दोनों के लिए इसकी apps अवेलेबल हैं GPS 365 के नाम सी इसकी app है, दोनों के links में आपको नीचे description में दे दूँगा और साथी साथ जो आपको manual है, उसके उपर barcode भी दिया होता है, तो आप उससे भी scan कर सकते हैं आप का इकन आपको ऐससा मिल जाएगा, आप इसको खोलेंगे, खोलने के बाद permissions ग्रांड कर दिएगा अब आजाती है बार यहां username और password की, तो यहाँ पर barcode scanning option है, scan करेंगे आपका जो device आपको यहाँ पर दिया हुए, यहाँ पर एक barcode है, तो यह आपको किसी के साथ share नहीं करना है, तो मैं अभी इसको blur कर रहा हूँ और उसके बाद आपको जस्ट इसको scan कर लेना है, और phone बहुत जोर से vibrate होगा, scan आपका हो चुका है, login आपका सारा कुछ जो भी login था वो हो गया है, तो यहाँ पर आपको options बिल जाएंगे, so features इस device में काफी सारे हैं, बट video लंबा नौजट, so सारे features like geofence हो गई, over speeding alert हो आपको इसमें चला के नहीं दिखाऊंगा, मैं main main जो इसके important features हैं, आपको इस video में मैं वो ही चला के दिखाऊंगा, so friends मैं आचको अपनी car के अंदर और मेरे बास यहाँ पर हमारा device, so first of all मैं इसका cover हटा लेता हूँ, so cover इसका हट चुक है, और इसको मैं अब insert करूँगा अ सारी blinking lights की बंद हो चुकी है, और हमारा GPS है, वो setup हो चुक है, so मैं जाओंगा इसकी app के अंदर, और app हमारी खुल रही है, so first of all हम जाते हैं track के उपर, so अब आच चुक है हमारा tracking वाला page, और आपको इहाँ पर सारी information मिल जाएगी, like आपका जो device है वो static है, और उसकी battery charging पे है साथ में SIM का जो network है, and the best part is that जो इसका timing है, वो automatically सही हो जाता है, like आप देख सकते हैं, जो अभी phone में time हुआ है 6-11, और same time यह दिखा रहे है, like 6 बज के 10 minutes, तो कहीं trackers में problem आती है कि जो timing होता है, वो नहीं सही दिखाता, so यह है इसका tracking वाला feature, और आप चाहें तो आप यहा पर click करने के बाद, यहाँ पर आपको वो वाला number set करने, तो जब आप उस number से अपने GPS device पर call करेंगे, तो वो ही pick करेगा, so मैं यहाँ पर अपना phone number enter करता हूँ, और यहाँ पर मैं click करूँगा, confirm के उपर, और यहाँ पर देख सकते हैं, आप आ रहा है, send successfully, so अब आप देख से उस पर GPS पर call करूँगा, तो वो pick करेगा, और आपको आपकी सारी बात सुनाई देगी, so अब for example, मैं call कर रहा हूँ, अपने GPS वाले number पर, और speaker बढ़ा देते हैं, so अब यहाँ पर echo आईगी, phone mute करते है पहले तो, और speaker से इटाते है, so अब इसका फाइदा गया, जो भी आतोरी है कार में, तो वो आप सारी सुन सकते हैं, आप कहीं पर भी बैठे हो है, और साथी साथ अप में feature है, आप उसको record भी कर सकते हैं अपने कार में, बट यह जो spying वाली चीज़े हैं, कई ना कई illegal होती है, तो यह सब करने से पहले आप एक बार जानकारी पूरी निकाल के आ रही है, तो मैं तब दिखा, इसी लिए में रहा है, बट प्रॉपर नहीं दिखा रहा है, तो थोड़ी सी इसकी accuracy है, वो downside पे है, तो यह बात का आपको ध्यान रखना होगा, तो आप बात कर लेते हैं, इसकी cost की, तो इसको खरीदने का link आपको नीचे description में मिल पर आप Google में भी search कर लें, अगर आपको ऐसा डिवाइस खरीदना है तो, तो अब बात आ जाती है, यह जो डिवाइस से आपको खरीदना चाहिए, या नहीं खरीदना चाहिए, तो यह डिवाइस में उन लोगों को नहीं रिकमेंड करता हैं, जिनके ट्रक्स हैं या टाक्स जो कमर्शली यूज करते हैं अपने कार्स को बट यह डिवाइस में रिकमेंड करता हूं उनको लाइक जो डिमेस्टिक परपस के लिए, आपकी कार घर में काफी सारे जनने चलाते हैं, आपके ड्राइवर्स चलाते हैं या आपकी कार सिटी में जाधा चलते हो आपको कोई भी फायदा नहीं है, लाइक चाबी निकाली तो पता ही नहीं लगेगा किसी ने कार खड़ी कहां पर कर रखी है, तो कमर्शली ये डिवाइस को यूज करने का को ही मतलब नहीं बनता, जब तक इसमें बैटरी नहीं आती हो, और बैटरी आ जाती है, तब यह बहुत सह पीचर चेक करके जिखाता हूँ, डिवाइस गाड़ी में रहेगा, मैं कैमरा और फोन को अंदर रखाँगा, और आप अडियो सुनना की कैसी वाज आती हो, और मैं गाड़ी में से कुछ बोल दूँगा, तो इसको करते हैं ट्राइए, तो यह आज आज की वीडियो अच्छी लगी है, तो लाइक जुरूर करना, और साथ इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए, जिन को GPS राकर खरीदना है, और अगर मुझे अभी तक इंस्टाग्राम पर फॉलो नहीं कर रहा है, तो फॉलो कर देजिए, वहीं पर सारे आपको लाइड मिलते हैं, और सारे question and answer वहीं पर हो जाते हैं, और साथ इसाथ चैनल को subscribe कर लो, अगर अगर अभी तक नहीं किया है, ऐसा ही बड़िया content देखने के लिए, तो इसी note के साथ करते हैं, वीडियो को end, so thank you for watching this video guys, hope to see you in my next video, so till then, ride safe, ride hard and track your vehicles, so मिलते हैं किसी और बड़िया कर लो अअखचर कुछर को end, कुछर को अगर अगर झाल जई हैं, हैं किसी और सांते हैं, झाल बड़िया झाल म।र्सें